नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए aloo shimla mirch की बहुत ही चटपटी और मज़ेदार सब्जी रेसिपी लेकर आई हूँ। इस स्वादिष्ट सब्जी के साथ आप भूख न होने पर भी दो की जगह चार रोटी खा जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे इसे बनाने के लिए मैंने इस पैन को गर्म कर लिया है। शिमला मिर्च की ये सब्जी मस्टर्ड ऑयल में परफेक्ट तैयार होती है, तो मैं यहाँ पे दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें मैं तड़के के लिए आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच राई ऐड कर रही हूँ। शिमला मिर्च से कुछ लोगों को गैस बनती है, तो यहाँ पे हींग ऐड करना बहुत ज़रूरी है। मैं वन थर्ड स्पून यहाँ पे हींग ऐड कर रही हूँ और सारी चीज़ें अब अच्छे से तेल में गर्म हो जाएंगी। तो ये कटी हुई एक हरी मिर्च और चॉप्ड किया हुआ अदरक मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। अदरक और हरी मिर्च को गर्म तेल में थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे, जिससे ये अच्छे से भुन जाए और इनका फ्लेवर पूरा तेल में आ जाए। और नेक्स्ट हम यहाँ पे कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। ये बारीक कटी हुई एक बड़े साइज़ की प्याज है जिसे मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और अब इसे ऑयल में अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, इस स्वादिष्ट सब्जी रेसिपी के वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, अंत तक पूरा देखिएगा तो आपकी भी सब्जी एकदम परफेक्ट बनेगी। और यहाँ पे अब प्याज फ्राई हो गए हैं, प्याज का कलर भी गोल्डन ब्राउन सा हो गया है, तो मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ और इसे भी सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पे कटे हुए आलू ऐड कर रही हूँ। आलू को हमें सबसे पहले यहाँ पे ऐड करके फ्राई कर लेना है। नेक्स्ट हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, इस टेस्टी सब्जी को तैयार करने के लिए हमें आलू, शिमला मिर्च और टमाटर तीनों को ही क्यूब शेप में काटना है। और इसके बाद यहाँ पे आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करके इसे मिक्स करके हमें फ्राई करना है। फ्रेंड्स, हम आलूओं को 75% पका लेंगे, उसके बाद ही यहाँ पे शिमला मिर्च को ऐड करना है। इस तरह से खोल करके आलूओं को कुछ देर फ्राई करने से वो अच्छे से भुन जाते हैं और नेक्स्ट हम इसे कवर करके लगभग चार से पाँच मिनट कुक करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिएगा। अब कुछ देर हमें आलूओं को पकाते हुए हो गए तो इसे खोल के चेक कर लेंगे, एक बार अच्छे से चला लेंगे और फिर से कवर करके दो से तीन मिनट और पकने देंगे। इस सब्जी में शिमला मिर्च का क्रंची सा टेस्ट ही अच्छा लगता है, तो आलूओं को हम ज़्यादा से ज़्यादा पका लेंगे और शिमला मिर्च जब यहाँ पे ऐड करेंगे तो वो बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। देखिए आलू अब रेडी हैं, ये चेक कर लेते हैं। ये देखिए लगभग ये 75% पक गए हैं। तो इस स्टेज पे मैं कटी हुई शिमला मिर्च, आप देख सकते हैं कि शिमला मिर्च को भी मैंने क्यूब शेप में काटा है, यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। शिमला मिर्च को आलूओं के साथ मिक्स करके लो टू मीडियम फ्लेम पे हम कुछ देर इस तरह से खोल करके पका लेंगे।
फ्रेंड्स, गारंटी है कि शिमला मिर्च की सब्ज़ी आप एक बार इस तरह से रेडी करेंगे तो हर बार आप शिमला मिर्च की सब्ज़ी इसी तरह से तैयार करेंगे। और अब मैं यहाँ पे कटे हुए टमाटर ऐड कर रही हूँ। टमाटर को भी मैंने शिमला मिर्च के अकॉर्डिंग ही बड़े आकार में काटा है। अब मैं यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, जो सारी सब्जियों के अकॉर्डिंग परफेक्ट है। साथ में ये वन थर्ड स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। फ्रेंड्स, हमें ये ध्यान रखना है कि पहले मैंने आलूओं में नमक ऐड किया था, तो यहाँ पे हम उसी के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, मैं आपसे यहाँ पे कहना चाहूँगी कि यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर नोटिफिकेशन फॉर ऑल कर दीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च को भी भून लिया है, तो इसे कवर करके हम लगभग तीन से चार मिनट कुक करेंगे। शिमला मिर्च को पकाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। फ्रेंड्स, इस सब्जी को लगातार ढक के नहीं पकाएंगे, नहीं तो शिमला मिर्च ज़्यादा गल जाएगी और इसका जो क्रंची सा टेस्ट है वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसे खोल के पकाएंगे। यहाँ पे इस रेसिपी में मैंने टमाटर ऐड किया है, लेकिन इसे और चटपटा बनाने के लिए मैं आधा चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसे डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सब्जी अच्छे से पक जाए इसके लिए हम यहाँ पे इसे एक बार फिर से कवर कर लेंगे और दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। आफ्टर टू मिनट्स इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, एकदम परफेक्ट कलर और टेक्सचर के साथ ये सब्ज़ी रेडी है। तो फ्रेंड्स, ये टेस्टी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धनिया पत्ती से गार्निश कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस टेस्टी सब्ज़ी को आप रोटी, पराठे, पूड़ी, नान सभी चीज़ों के साथ सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस टेस्टी कैप्सिकम पोटैटो सब्ज़ी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपकी ये सब्ज़ी कैसी बनी मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Good bye friends.